है आठा कुंन दा रहा है यह आठा कुंदने की मशीन है और इस के अंदर बस पानी आपको हास डालना पड़ेगा मैंनुल टालना पड़ेगा बाक्टी यह आठा अपनी आप गुं देगे गया की और यह 20-25 किल्या आठा दाल रहे English यह 10 किलो हें डाल चुक हैं यह दूसरा 10 किलो का पैके टर तो यह देखो भाई 20 किलो आटा डाल दिया है सूखा अटा और इसके बंदरा मैनुवली पानी डाला जाएगा अंदाजे से कि कितना पानी डालना है और जब यह आटाग पूरा गूल जाएगा उसके बाद यह आटोमेटिक मशीन के अंदर रखा जाएगा जिसमें यह अपने आप रोटी का शेप ले लेगी पेड़े बनाएगी फिर रोटी का शेप ले लेगी और फिर रोटी को सेख के सीधा बाहर निगा लेगी तो अब यह आप देख सकते हो कि 20 किलो आटा गूला जा रहा है क्या बात है मतलब यह आप यह देखो कि कितने एफर्ट लगते हैं लंगर बनने में 40 से 50 हजार लोगों का वीक डेज में बनता है और वीकेंड के अंदर कम से कम यह 70 से 80 हजार हो जाना है तो यह देखो जी आटा पूरा गूल चुगा है और अब इस आटे को डाला जाएगा उस मशीन के अंदर तो यह देखो जी यहाँ पर आटा डाला जा रहा है जो इस आटा गुंच होगा जो भी आपके सामने गुंदा है और यह देखो जी यहाँ पर जासे पताया कि आटमेटिक मशीन देख रहा है तो यह इसको एक रोटी की शेप के लिए पेडे में कट के अजारा आप देखे तो हर एक पेडा जो है वो इकुली है और ये सुका अटा जो की दूरा लगाए जाता है जब रोटी बेल के अधाकि रोटी चिप के ना या फटे ना तो यह के अंदर देखने हैं अधिगो जब यह आराम से आरा है और यहां पे रोटी बेल के सिधा बाहर दिखा थे परशादा बेलने के बाद सीधा आपे चल रहा है जाहा पर अब ये ग्यास के अंदर जा रहा है और एक तर्म स्लो चलेगा एक बार राउंड नहीं लगेगा सब्सक्राइब तीन चार राउंड है दो तीन राउंड है आप देख सेथे हो उसके अंदर रोटी को शेक लगता ह और शेक लगने के बाद सीधा एंड में आके वो निकल जाएगी जब पूरी डन हो जाएगी अब दिखाते हैं आपको कहां पर निकलेगा परशादा ये देखो जी गर्मा गरम परशादे रेडी हो चुके हैं और अब इसको लंगर ओर में लेके जाए जाएगा ताले इस अब पुले-बुले जगर रे